नमस्कार। जम्मू यूनिवर्सिटी में पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए इस बार फिर से एंट्रेंस टेस्ट नहीं होगा। वजह जान लीजिए। 12 मई को दैनिक जागरण के समाचार पोर्टल पर यह खबर प्रकाशित हुई है। ये रिपोर्ट छपी है, मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूँ। जम्मू यूनिवर्सिटी के पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सों में दाखिला के लिए इस बार भी एंट्रेंस टेस्ट नहीं होना तय है। जम्मू यूनिवर्सिटी के 40 से अधिक पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सों में दाखिले के लिए पिछले साल कोरोना से उपजे हालात के कारण एंट्रेंस टेस्ट नहीं हो पाया था। अकादमिक सत्र 8 महीने देरी से शुरू हुआ था। वर्ष 2020 का जुलाई अगस्त का अकादमिक सत्र साल 2021 जनवरी फरवरी में शुरू हुआ है। इस बार कोरोना की दूसरी लहर चल रही है और जम्मू कश्मीर में इस समय कोरोना कर्फ्यू लागू है। शिक्षण संस्थानों को 31 मई तक बंद रखने के आदेश भी जारी किए गए हैं। जिस तरह से हालात हैं उससे यह तय माना जा रहा है कि शिक्षण संस्थान अगले 2-3 महीने तक खुलने वाले नहीं हैं। ऐसे में जम्मू यूनिवर्सिटी के लिए पिछले साल की तरफ एंट्रेंस टेस्ट करवाना संभव नहीं होगा। ऐसे में अंडर ग्रेजुएट की डिग्री के अंकों के आधार पर ही दाखिले होंगे। इसके लिए यूनिवर्सिटी ने फिलहाल फैसला नहीं किया है। यूनिवर्सिटी प्रबंधन स्थिति पर नज़र रखे हुए है। सारे हालात पर चर्चा करके और यूजीसी के दिशा निर्देशों को मद्देनज़र रखकर ही कोई फैसला किया जाएगा। जम्मू यूनिवर्सिटी का अकादमिक सत्र गड़बड़ा चुका है, सारी गतिविधियां प्रभावित हो गई हैं। अब यूनिवर्सिटी ने डिग्री कॉलेजों से अपने स्तर पर ऑनलाइन परीक्षाएं लेने के लिए कह दिया है ताकि समय बर्बाद न हो। अकादमिक मामलों के डीन प्रोफेसर नरेश पाधा का कहना है कि इन इसमें कोई शक नहीं है कि कोरोना ने पढ़ाई को बहुत हद तक प्रभावित किया है, मगर विद्यार्थियों की सुरक्षा का ख्याल रखना यूनिवर्सिटी और सरकार की प्राथमिकता है। एंट्रेंस टेस्ट को लेकर फिलहाल कोई फैसला नहीं किया गया है। यूनिवर्सिटी इस संबंध में उचित समय पर फैसला करेगा। वहीं पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सों के दाखिले से पहले अंडर ग्रेजुएट के छठे सेमेस्टर की परीक्षा होनी और परिणाम निकलना जरूरी है। कोरोना से हालात के कारण इस बार सारी परीक्षाएं ऑनलाइन ही ली जा रही हैं, मगर अंडर ग्रेजुएट के छठे सेमेस्टर की परीक्षा को लेकर कोई फैसला नहीं हुआ है। जम्मू यूनिवर्सिटी में हम आपको बता दें कि पिछले वर्ष एंट्रेंस टेस्ट नहीं हो पाया था स्थितियों परिस्थितियों के चलते, और इस बार भी वैसी स्थितियां बन रही हैं जैसा कि दैनिक जागरण में खबर प्रकाशित है। जम्मू यूनिवर्सिटी में एडमिशन से जुड़ी तमाम सारी अपडेट्स हमने पिछले वर्ष भी दी थी, इस वर्ष भी आप तक पहुंचाते रहेंगे। तो इसके लिए स्टे ट्यून रहिए the university connection. धन्यवाद, नमस्कार।